Hello friends, welcome to PL classes. SSC CHSL के टॉप हंड्रेड क्वेश्चन हम आपके लिए लाए हैं, जिसके आज मैं पार्ट फोर कराने जा रही हूँ। तो चलिए फिर हम अपना पहला क्वेश्चन देखते हैं। An earthquake is also known as, option A है ट्रेमोर, ऑप्शन बी है टेम्पर, ऑप्शन सी है टीचर, ऑप्शन डी है नन ऑफ दीज। तो इसका हमारा राइट आंसर है ऑप्शन ए ट्रेमोर। इसको टेम्बलर भी कहते हैं। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम अपना। अवर एटमॉस्फेयर इज, यहाँ पर डिसाइडेड नहीं डिवाइडेड होगा, divided into layers. Option A है फोर, ऑप्शन बी है फाइव, ऑप्शन सी है टू, ऑप्शन डी है थ्री। तो इसका हमारा राइट आंसर होगा ऑप्शन बी फाइव। चलिए देखते हैं next question. Fifth generation computers are, option A है डाटा इंटरप्रेटर, ऑप्शन बी है डाटा कंट्रोलर, ऑप्शन सी है डाटा प्रोसेसर, ऑप्शन डी है नॉलेज प्रोसेसर। इसका हमारा राइट आंसर होगा ऑप्शन डी नॉलेज प्रोसेसर। चलिए देखते हैं next question. Lungs of a plants are, बहुत ही इजी क्वेश्चन है। चलिए ऑप्शन देखते हैं हम इसके। ऑप्शन ए है फ्लावर, ऑप्शन बी है रूट्स, ऑप्शन सी है लीव्स, ऑप्शन डी है स्टेम्स। तो इसका हमारा राइट आंसर होगा ऑप्शन सी लीव्स, पत्तियां। चलिए देखते हैं next question. Who was a authored the book title Narendra Modi a political biography? चलिए ऑप्शन देखते हैं हम इसके। ऑप्शन ए है हमारा जेफरी डेल, ऑप्शन बी है किंग्सले एमिस, ऑप्शन सी है एंडी मेरिनो, ऑप्शन डी है डेविड इरविंग। तो इसका हमारा राइट आंसर होगा ऑप्शन सी एंडी मेरिनो। चलिए देखते हैं हम अपना next question. Who invented the electric bulb? ओ, ये तो बहुत ही इजी क्वेश्चन है, सभी को पता होगा। चलिए हम इसके पहले ऑप्शन देख लेते हैं। Thomas Alva Edison, option B James Watt, option C Thomas More, option D none of these. तो इसका हमारा राइट आंसर है option A Thomas Alva Edison. चलिए देखते हैं हम अपना next question.
Who invented aeroplane? Option A है हॉफमैन, ऑप्शन बी है राइट ब्रदर्स, ऑप्शन सी है एडिसन, ऑप्शन डी है स्टीवेंसन। इसका राइट आंसर है हमारा ऑप्शन बी राइट ब्रदर्स। चलिए देखते हैं हम अपना next question. Who is called Rawalpindi Express? Option A है राहुल द्रविड़, ऑप्शन बी है इमरान खान, ऑप्शन सी है सचिन तेंदुलकर, ऑप्शन डी है शोएब अख्तर। तो इसका हमारा राइट आंसर है ऑप्शन डी शोएब अख्तर। चलिए देखते हैं next question. International Literacy Day is observed on which one of the following days every year? Option A है अट्ठाईस, twenty eight March, option B है एटीन सितंबर, ऑप्शन सी है एट सितंबर, ऑप्शन डी है एटीन मार्च। तो इसका हमारा राइट आंसर होगा एट सितंबर। ये फर्स्ट बार, पहली बार जब सेलिब्रेटेड हुआ था 1966 में। ओके, चलिए देखते हैं हम अपना next question. Name the American film cartoonist who created Mickey Mouse and Donald Duck. Option A है स्टीवन स्पीलबर्ग, ऑप्शन बी है हैना बारबेरा, ऑप्शन सी है वार्नर ब्रदर्स, ऑप्शन डी है वॉल्ट डिज्नी। इसको तो सभी जानते होंगे और सभी ने देखा होगा Mickey Mouse and Donald Duck. तो इसका राइट आंसर है हमारा ऑप्शन डी वॉल्ट डिज्नी। चलिए देखते हैं हम अपना next question. Who is the author of a suitable boy? Option A है अरुंधति रॉय, ऑप्शन बी है खुशवंत सिंह, ऑप्शन सी है विक्रम सेठ, ऑप्शन डी है नन ऑफ these. तो इसका हमारा राइट आंसर होगा ऑप्शन सी विक्रम सेठ। ये पब्लिश्ड हुई थी 1993 में और ये सिंगल वॉल्यूम में आई थी जिसमें thirteen ninety nine, one thousand three hundred ninety nine pages थे ओनली सिंगल वॉल्यूम में। चलिए देखते हैं हम अपना next question. Who built the famous Vaikuntha Perumal temple at Kanchipuram? चलिए ऑप्शन देखते हैं हम इसके क्या है। ऑप्शन ए है नंदी वर्मन सेकंड, ऑप्शन बी है अपराजिता वर्मन, ऑप्शन सी है नरसिम्हा वर्मन सेकंड, ऑप्शन डी है परमेश्वर वर्मन सेकंड। तो इसका हमारा राइट आंसर है नंदी वर्मन सेकंड। ये पल्लवा किंग थे और एट्थ सेंचुरी में हुआ था इसका।
चलिए ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
ज़रूर हुआ।
In the field of internet
बिल्कुल पागल।
W W stands for option A world wide wrestling, option B world wide web, option C है world wide world star, option D है वर्ल्ड विदाउट रेसलिंग। ये तो सभी को पता होगा। चलिए इसका राइट आंसर मैं बता देती हूँ आपको, option B world wide web. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Which application is used for accessing the information on internet? Option A है हमारा ऑपरेटिंग सिस्टम, ऑप्शन बी है वेब ब्राउज़र, ऑप्शन सी है माइक्रोसॉफ्ट वर्ड, ऑप्शन डी है सिस्टम सॉफ्टवेयर। तो एप्लीकेशन की बात होती है तो इसका है ऑप्शन बी वेब ब्राउज़र, जो कि एक्सेस करता है इंफॉर्मेशन को। चलिए देखते हैं next question. Which of the following is responsible for permanent hardness of water? Option A है मैग्नीशियम बाइकार्बोनेट, ऑप्शन बी है सोडियम क्लोराइड, ऑप्शन सी है कैल्शियम सल्फेट, ऑप्शन डी है कैल्शियम बाइकार्बोनेट। तो इसका हमारा राइट आंसर है ऑप्शन सी कैल्शियम सल्फेट। चलिए देखते हैं next question. Study of atmospheric phenomenon is called. Option A है astrology, option B meteorology, option C seismograph, option D astronomy. तो इसका हमारा राइट आंसर होगा ऑप्शन बी मीट्रियोलॉजी। चलिए देखते हैं next question. Linkage was discovered by. चलिए इसके ऑप्शन देखते हैं कब डिस्कवर्ड हुआ था ये। ऑप्शन ए है ब्लैक्सली, ऑप्शन बी है Morgan, option C Buhler, option D Watson. Linkage को किसने की किसने खोज की थी? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी वेटसन। चलिए देखते हैं next question. R M S A means. Option देखते हैं इसका। राष्ट्रीय माध्यमिक शिक्षा अभियान, ऑप्शन बी है राष्ट्रीय middle school association, option C है reverse management and safety authority, option D है रिकरिंग मॉडल सिक्योर्ड अकाउंट। तो इसका हमारा राइट आंसर होगा राष्ट्रीय माध्यमिक शिक्षा अभियान। चलिए देखते हैं next question. Which of the following is the world mining port? Option A है Nhava Sheva, option B Hamilton, option C Headland, option D Pardon. तो इसका हमारा राइट आंसर है ऑप्शन सी हेडलैंड। चलिए देखते हैं next question. Bijapur is known for its, option A है severe drought condition, option B Gol Gumbaz, option C heavy rainfall, option D statue of Gommateshwara. तो ये तो जहाँ तक सभी को पता होगा बीजापुर किसके लिए जाना जाता है। तो इसका हमारा राइट आंसर है ऑप्शन बी गोल गुम्बज। चलिए तो हमारे ये यहाँ पर ट्वेंटी क्वेश्चन समाप्त होते हैं। होप सो आपको ये क्वेश्चन बहुत पसंद आए होंगे, और पसंद आए हैं तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट्स करके बताइए कि आपको कैसा लगा। Thank you.